जी यूपी आए तो सबने कहा पिछली बार भी तो आए थे, क्या कर लिया। लेकिन जब ओवैसी ने यूपी में अपना प्लान सामने रखना शुरू किया तो सबके तोते उड़ गए। प्लान है टी ट्वेंटी का। इस प्लान से योगी को फायदा होगा या अखिलेश को, इसे लेकर दोनों खेमे में कंफ्यूजन है। लूट में नफा जैसी नौबत ना हो जाए इस तरीके की कि bihar की तरह ओवैसी की पार्टी यहां भी कुछ सीटें जीत जाए और उत्तर प्रदेश में पांव रखने की जगह मिल जाए। लखनऊ से लेकर बरेली, मेरठ तक इस टी ट्वेंटी प्लान की चर्चा हो रही है। लेकिन असद ओवैसी के इस प्लान में है क्या और प्लान असल में कितना प्रैक्टिकेबल है, ये कितना एग्जीक्यूट किया जा सकता है, big and bold की पहली एक्सक्लूसिव स्टोरी आपको यही बता रही है।
कांग्रेसी ऐसे हैं, समाजवादी, लालू की पार्टी, अरे तुम लफ्ज मुसलमान का नाम लेने से डरते पार्लियामेंट में।
अफसोस होता है कि भारत के इतने बड़े प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, दूसरी मर्तबा मुख्यमंत्री बने हैं और उनके अतराफ में लोग कहते हैं कि वो भारत के कभी प्रधानमंत्री बनना भी चाहते हैं। नहीं, ठीक है, ख्वाब देखना कोई बुरी बात नहीं है।
संभल, मुरादाबाद, मेरठ, बिजनौर, अमरोहा, फिरोजाबाद, बुलंदशहर, कैराना, अलीगढ़, नगीना, रामपुर, आजमगढ़, सहारनपुर, बरेली और बहराइच यूपी के नक्शे पर ये वो सीटें हैं जहां से हैदराबाद वाले भाईजान पतंग उड़ाने की कोशिश में हैं। ओवैसी की पतंग के माझे की धार से दो लड़कों की जोड़ी जरूर टेंशन में आ गई होगी। किसी तरह समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में तालमेल हुआ, कहां कितने मुसलमान कितने यादव का गुणा भागकर सीटों का बंटवारा हुआ, लेकिन हैदराबाद वाले भाईजान की पैराशूट लैंडिंग से सारा गुणा गणित धरा का धरा रह गया। जिन सीटों पर asaduddin owaisi की पार्टी aimim दावा ठोक रही है, उनमें से तो संभल, मुरादाबाद, रामपुर, आजमगढ़, मैनपुरी ये वो पांच सीट है जहां पर दो हज़ार उन्नीस में साइकिल फर्राटे से दौड़ी थी। तो वहीं अब की बार फिरोजाबाद से रामगोपाल यादव के बेटे अक्षय यादव और बदायूं से शिवपाल यादव सीधे चुनावी मैदान में हैं। ये सभी मुस्लिम बहुल सीटें हैं और इन तमाम सीटों पर माई समीकरण के भरोसे अखिलेश साइकिल की सवारी करना चाह रहे हैं। लेकिन ओवैसी के गेम प्लान से इन सातों सीटों पर अखिलेश के वोट बैंक पर डेंट तय है।
दो हज़ार बाईस के यूपी विधानसभा चुनाव में AIMIM ने पूरा जोर लगाया, लेकिन ओवैसी की पार्टी यूपी में खाता खोलने में कामयाब नहीं हो पाई। पिचानवे में चौरानवे उम्मीदवारों की भले ही जमानत जब्त हो गई, लेकिन कई सीटें ऐसी रहीं जहां समाजवादी पार्टी के हार के लिए ओवैसी की पार्टी उम्मीदवारों की भूमिका दिखाई दी।
यूपी विधानसभा चुनाव के आंकड़ों पर गौर करें तो कम से कम आठ सीटों पर ओवैसी की पार्टी ने साइकिल को पंक्चर कर दिया। मुरादाबाद नगर सीट पर बीजेपी ने सपा को सात सौ बयासी वोट से हराया। यहां AIMIM को दो हजार छह सौ इकसठ वोट मिले थे। बाराबंकी की कुर्सी सीट पर बीजेपी को दो सौ सत्रह वोटों से जीत मिली। यहां AIMIM को आठ हजार पांच सौ इकतालीस वोट मिले। सहारनपुर की नुक्कड़ सीट पर बीजेपी ने साइकिल पर सवार धर्म सिंह सैनी को तीन सौ पंद्रह वोटों से हराया। यहां भी AIMIM उम्मीदवार तीन हजार पांच सौ तिरानवे वोट पाने में कामयाब रहे। जौनपुर की शाहगंज सीट पर सपा सात सौ उन्नीस वोट से हारी। AIMIM को यहां आठ हजार एक सौ अट्ठाईस वोट मिले। बिजनौर में बीजेपी चौदह सौ पैंतालीस वोट से जीती तो यहां ओवैसी की पार्टी को बाईस सौ नब्बे वोट मिले। इसी तरह सुल्तानपुर की इसौली सीट पर AIMIM को तीन हजार तीन सौ आठ वोट मिले। जीत का अंतर सिर्फ दो सौ उनहत्तर था। सुल्तानपुर सदर में हार जीत का अंतर एक हजार नौ वोट का था। ओवैसी की पार्टी को पांच हजार दो सौ इक्यावन वोट मिले। भदोही की औराई सीट पर बीजेपी सोलह सौ सैंतालीस वोटों से जीती तो AIMIM को इक्कीस सौ नब्बे वोट मिले।
क्या ऐलान कर रहा है? देश के अंदर इतनी पार्टियां हैं, हर आदमी स्वतंत्र है अपनी बात को कहने को, अपने फैसले लेने को, लेकिन सवाल यह है कि उत्तर प्रदेश का आवाम विपक्ष में सबसे मजबूत तौर पे किनको देख रहा है।
समाजवादी पार्टी भले ही ओवैसी को गंभीरता से नहीं ले रही, लेकिन हर किसी को यह अच्छी तरह पता है कि अगर AIMIM उम्मीदवारों पर मुसलमानों ने थोड़ी बहुत भी दरियादिली दिखाई तो इंडी गठबंधन के साथ यूपी में बड़ा खेला हो जाएगा। सीएसडीएस के मुताबिक उत्तर प्रदेश में मुस्लिम वोटिंग पैटर्न देखें तो साल दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को चौदह प्रतिशत, बीजेपी को आठ प्रतिशत, समाजवादी पार्टी और बीएसपी के गठबंधन को तिहत्तर प्रतिशत और अन्य के खाते में पांच प्रतिशत मुस्लिम वोट गए थे। अब की बार ओवैसी के फोकस में डायरेक्ट यूपी के बीस फीसदी मुसलमान हैं, इसीलिए तो उन्हीं मुद्दों पर वो मुखर होते हैं जो उनकी एम फैक्टर वाली सियासत में फिट बैठते हैं। चाहे वो राम मंदिर पर आए सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो या फिर ट्रिपल तलाक कानून, सीएए से लेकर कॉमन सिविल कोड, हिजाब का मुद्दा, आर्टिकल तीन सौ सत्तर या फिर ज्ञानवापी का मामला।
जश्न मना रही है जो छह दिसंबर को हुआ। मेरी फिक्र में मेरा ईमान मुझे कहता है कि जिस जगह पर मस्जिद थी, है और रहेगी, बाबरी मस्जिद है और रहेगी, बाबरी मस्जिद जिंदाबाद।
यूपी की जिन बीस सीटों पर AIMIM चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है, वहां के उम्मीदवारों के नाम भी शॉर्टलिस्ट किए जा चुके हैं। प्रदेश अध्यक्ष शौकत अली ने प्रस्ताव asaduddin owaisi को भेजा है। उत्तर प्रदेश में मुस्लिम आबादी बीस फीसदी के करीब है, लेकिन पश्चिमी यूपी में बढ़कर छब्बीस फीसदी हो जाती है। यूपी में तीस फीसदी से ज्यादा मुस्लिम आबादी वाली लोकसभा की इक्कीस सीटें हैं और खासतौर से इन्हीं सीटों पर ओवैसी की निगाहें टिकी हैं।
मोदी हुकूमत ये पैगाम दे रही है भारत के मुसलमानों को कि जान बचाना है या इंसाफ चाहते हो। मैं कह रहा हूं, मैं भीख नहीं मांगूंगा, मैं इस नंगी तासुब तासुब को कबूल नहीं करूंगा, मैं दूसरे दर्जे के शहरी के मौक़िफ़ को कबूल नहीं करूंगा, मैं अपनी शनाख्त को नहीं मिटने दूंगा।
ओवैसी साहब अपनी पिच पर लगातार बैटिंग कर रहे हैं। कहते हैं न झुकेंगे न डरेंगे, लेकिन उनके भाषणों से सिर्फ यही लगता है कि मोदी योगी का नाम ले लेकर वो मुसलमानों को डराएंगे। मगर इन तमाम एजेंडों पर भारी है योगी का कानून, और ये बात कोरी नहीं बल्कि आंकड़े भी मुहर लगाते हैं। दो हज़ार चौदह के बाद से माहौल बदला है, फॉर्मूले बदले हैं और उसी के हिसाब से बदल रही मुसलमानों की मोदी के प्रति सोच। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में जिन सीटों पर मुस्लिम वोटर्स की संख्या अधिक है, वहां बीजेपी के वोट शेयर में बढ़ोतरी देखी गई। दस प्रतिशत से कम मुस्लिम वोटर्स वाली सीटों पर बीजेपी को चौंतीस दशमलव नौ प्रतिशत वोट मिले, जबकि दस से बीस प्रतिशत मुस्लिम मतदाताओं वाले निर्वाचन क्षेत्रों में बीजेपी को उनतालीस दशमलव दो प्रतिशत वोट डाले गए। यह भी अहम है कि जहां मुस्लिम वोटों का अनुपात बहुत अधिक है, यानी बीस से चालीस परसेंट तक, वहां बीजेपी के वोटों की हिस्सेदारी बढ़कर तैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत हो गई। मुसलमानों के वोटिंग पैटर्न में आए इसी बदलाव ने तो ओवैसी जैसे नेताओं को बेचैन कर दिया है, जो खुद को मुसलमानों के मसीहा के तौर पर पेश करते आए हैं।
याद रखो मेरी इस बात को, हमेशा योगी मुख्यमंत्री नहीं रहेगा, हमेशा मोदी प्रधानमंत्री नहीं रहेगा, और हम मुसलमान वक्त के एतबार से खामोश जरूर हैं, मगर याद रखो हम तुम्हारे जुल्म को भूलने वाले नहीं हैं। हम तुम्हारे जुल्म को याद रखेंगे। अल्लाह अपनी ताकत के जरिए तुम्हारा तुमको निस्तो नाबूद करेगा इंशाअल्लाह ताला। और हम याद रखेंगे, हालात बदलेंगे, जब कौन बचाने आएगा तुमको? जब योगी अपने मठ में चले जाएंगे, मोदी पहाड़ों में चले जाएंगे, हो सकता है या कहीं पर जाकर रहेंगे, जब कौन आएगा?
और सिर्फ यूपी ही क्यों, ओवैसी की प्लानिंग bihar में भी ग्यारह सीटों पर पतंग उड़ाने की है। जाहिर है एक सौ बीस सीटों वाले दोनों राज्यों में ओवैसी के गेम प्लान से सबसे ज्यादा खलबली उस खेमे में है जो एम फैक्टर के भरोसे पीएम मोदी के मिशन चार सौ पार में पलीता लगाने की कोशिश में है।
तुम्हारे पांव के नीचे कोई जमीन नहीं। कमाल ये है, कमाल ये है कि फिर भी तुम्हें यकीन नहीं।
Bureau report, Times Now Navbharat.